हाय फ्रेंड्स, ये मेरा टेंथ वीडियो है। अगर आप मेरे अदर नाइन वीडियोस देखना चाहते हैं तो उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो BRIAN TRACY SIR द्वारा ये बुक लिखी गई है। आज हम happiness को लेके बात करेंगे कि अल्टीमेटली हर इंसान ज़िंदगी में खुश रहना चाहता है। हम जो चाहते हैं अगर हमें वो चीज़ मिल जाए तो वो हमारे लिए सक्सेस है। तो पांच सामग्री हैं जो एक अगर इंसान ज़िंदगी में खुश रहना चाहता है तो उसके पास वो होनी चाहिए। वो फाइव इंग्रेडिएंट्स कौन से हैं आज हम वो जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो लेट्स स्टार्ट फ्रेंड। तो पहला इंग्रेडिएंट है happiness का दोस्तों, हेल्थ एंड एनर्जी। हमारा हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है, most important element of good life, ये हमारी लाइफ में होना चाहिए। हमारे बुज़ुर्गों ने भी कहा है, पहला सुख निरोगी काया, दूसरा सुख जेब में माया। बट दिक्कत क्या है, जब तक हमें कोई हेल्थ रिलेटेड कोई प्रॉब्लम ना आए तब तक हम हेल्थ की केयर ही नहीं करते हैं। हम हेल्थ को बड़ा लाइटली लेते हैं। तो हमारी अगर हेल्थ अच्छी होगी तो हम लाइफ को बड़े बेटर वे में एंजॉय कर सकते हैं। कई बार हम देखते हैं कुछ पर्सन के पास दौलत बहुत होती है लेकिन उनकी हेल्थ अच्छी नहीं होती। तो आप दोस्तों उनके उनसे पूछ के देखो, वो कहीं ना कहीं लाइफ में आपको परेशान नज़र आएंगे पैसा होने के बावजूद भी। तो पहला इंग्रेडिएंट है हमारी हेल्थ अच्छी होना। एक्सीलेंट हेल्थ हम कैसे रखें, उसके लिए फाइव पीस का यहाँ पर जिक्र किया जा रहा है BRIAN TRACY SIR द्वारा। तो नंबर वन है प्रॉपर वेट। हमारा जो वेट है वो सही होना चाहिए। ओवर वेट, ज़्यादा वेट भी दोस्तों बड़ी सारी बीमारियों को जन्म देता है। देन है प्रॉपर डाइट। हमारी डाइट सही होनी चाहिए, उसमें प्रोटीन हो, फ्रूट्स हो, वेजिटेबल हो, हम प्रॉपर पानी पिएं, तो प्रॉपर डाइट का होना बड़ा ज़रूरी है। देन है हम प्रॉपर एक्सरसाइज करें, रेगुलर बेसिस पे हम एक्सरसाइज करें। यहाँ पर हमें एरोबिक एक्सरसाइज का जिक्र किया जा रहा है करने को, हार्ट से रिलेटेड हमें एक्सरसाइज करनी चाहिए, दूसरी भी करनी चाहिए, मतलब हमें एक्सरसाइज करनी चाहिए। देन फोर्थ पी है प्रॉपर रेस्ट। रेस्ट भी ज़रूरी है दोस्तों, कम नींद लेंगे उससे भी बॉडी में कॉम्प्लिकेशन हो सकती हैं। देन पांचवा जो पी है प्रॉपर एटीट्यूड। अगर हमारी लाइफ में बड़ी स्ट्रेस है, छोटी-छोटी बात पे हम स्ट्रेस ले रहे हैं, तो भी हमारी हेल्थ ख़राब हो सकती है। हमारा राइट एटीट्यूड का होना भी ज़रूरी है। तो ये फाइव पी हैं जिनको फॉलो करके हम हेल्दी रह सकते हैं। देन यहाँ पर आगे हमें ऑथर बता रहे हैं कुछ चीज़ों को हमने अवॉइड भी करना है। स्मोकिंग को अवॉइड करना है, ड्रिंक को अवॉइड करना है। अगर ड्रिंक करनी भी है तो मॉडरेट क्वांटिटी में होनी चाहिए, मतलब कम मात्रा में होनी चाहिए। शुगर, सॉल्ट, मैदा, इस तरह के आइटम को भी हमें अवॉइड करना चाहिए। दूसरा इंग्रेडिएंट फॉर हैप्पी लाइफ वो है हमारे हैप्पी रिलेशनशिप्स। 85% जो हमारी हैप्पीनेस है वो हमारे गुड रिलेशन के ऊपर डिपेंड करती है। कई बार हम देखते हैं पर्सन फाइनेंशियली वेरी साउंड, बड़ा अच्छा बिजनेस है, बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, लेकिन पर्सन रिलेशन इतने ख़राब हैं। जब रिलेशन पर्सनल ख़राब होंगे तो ज़्यादा पैसा होने के बावजूद भी इंसान खुश नहीं रहेगा। हमारे रिलेशन चाहे हमारी वाइफ के साथ हों, बच्चों के साथ हों, फ्रेंड्स के साथ हों, कुलीग के साथ हों, वो अच्छे होने चाहिए। तीसरा इंग्रेडिएंट है मीनिंगफुल वर्क। दोस्तों, खुश रहने के लिए हमारा जो काम है वो हमें क्या सही लगता है, क्या हम अपने काम को एंजॉय कर रहे हैं। अगर मैं ये बोलूँ कि 100 में से 90% आज की डेट में जो काम कर रहे हैं कहीं ना कहीं वो अपने काम से खुश नहीं है, तो शायद ये गलत नहीं होगा। मेजॉरिटी ऑफ द पीपल जो आज कर रहे हैं वो उस काम से खुश ही नहीं है। फोर्थ है फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस, हमारे पास पैसे का होना। ज़्यादातर लोग जो हैं अगर हम एनालाइज करें तो उनकी जो प्रॉब्लम्स हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पैसे से जुड़ी होती हैं। मतलब पैसे का अभाव होता है, पैसे की कमी होती है। यही कारण है कि हम लोग क्रेडिट कार्ड, लोन्स वगैरह के चक्कर में पड़ते हैं। तो अगर हमने ज़िंदगी में खुश रहना है तो हमारे पास जो है एक अच्छी अमाउंट, अच्छा पैसे का होना भी ज़रूरी है। जब जो हम पैसा अर्न कर रहे हैं और जो हम पैसा अर्न करना चाहते हैं उसमें जब ज़्यादा गैप होता है तो कहीं ना कहीं लाइफ में स्ट्रेस होती है, चिंता होती है, अनहैप्पीनेस होती है। तो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंस अगर हम होंगे तो हम खुश रहेंगे। फिफ्थ इंग्रेडिएंट है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का मतलब है कि जब हमारे अंदर ये फीलिंग आए कि जो हम ज़िंदगी में बनना चाहते हैं हम उसकी तरफ मूव कर रहे हैं, हम वो बन रहे हैं। जब हमारी बेसिक नीड्स हम पूरी नहीं कर पाते हैं, जब हम सर्वाइवल के लिए संघर्ष करते हैं, तो हम उन बेसिक नीड्स में ही उलझे रहते हैं, हम बड़ा सोच ही नहीं पाते हैं। तो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन तक कब हमें अचीव होगी? जब हम अपने पोटेंशियल का पूरा यूज़ करेंगे और जो हम चाहते हैं हम वो बनना शुरू कर देंगे। फाइनली फ्रेंड, आपने वैल्यूएबल टाइम निकाला, मेरा वीडियो देखा। अगर आप एजुकेशनल कंटेंट को लाइक करते हैं तो मेरा चैनल आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो आप मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं for regular educational content. So thanks for watching.